दोस्तों नमस्कार, मैं Pt Subhash chand mishra, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं अनंत चतुर्दशी की जानकारी। दोस्तों अनंत चतुर्दशी किसे कहते हैं, क्या है अनंत चतुर्दशी का महात्म और कैसे करते हैं अनंत चतुर्दशी व्रत की पूजा विधि क्या है और anant chaturdashi vrat katha, सभी जानकारी आपको मैं बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों अनंत चतुर्दशी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों भाद्रपद शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि को अनंत चतुर्दशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान विष्णु के अनंत रूप का पूजा करते हैं। इस व्रत को लगातार चौदह वर्षों तक नियम पूर्वक किया जाता है। जो व्यक्ति चौदह वर्षों तक इस व्रत को करता है उस व्यक्ति को भगवान विष्णु लोक की प्राप्ति होती है। भगवान सत्यनारायण के जैसे ही भगवान अनंत देव का स्वरूप की भगवान विष्णु की ही पूजा होती है। इसलिए इस दिन भगवान सत्यनारायण की पूजा और कथा भी सुनते हैं। अनंत चतुर्दशी के दिन ही गणपति विसर्जन किया जाता है, जो कि लगातार दस दिन तक यानी चतुर चतुर्थी तिथि से चौदस तक गणपति जी का उत्सव होता है, पूजा होता है। इस दिन गणपति जी को बहते हुए जल में या तालाब में विसर्जित किया जाता है। दोस्तों अब कथा सुनते हैं अनंत चतुर्दशी का। अनंत गुना फल प्रदान करने वाली अनंत चतुर्दशी व्रत की कथा को प्राचीन काल में गंगा जी के किनारे श्री धर्मराज युधिष्ठिर ने जरासंध को मारने के लिए राजसूय यज्ञ का आयोजन किया। राजसूय यज्ञ करने के लिए युधिष्ठिर और अन्य पांडव मिलकर एक ऐसे यज्ञ मंडप का निर्माण करवाया जो बहुत ही सुंदर और अद्भुत था। इतना सुंदर था कि जल और थल में कोई अंतर ही नहीं दिखाई देता था। उसी राजसूय यज्ञ मंडप में दुर्योधन आया, जल को थल समझ करके पानी में गिर गया। उसी समय द्रौपदी दुर्योधन का उपहास उड़ाते हुए बोली, अंधे का संतान अंधी होती है। यह शब्द सुनकर दुर्योधन क्रोधित हुआ और बदला लेने को मन में ठान लिया। संयोगवश पांचों पांडव दूत क्रीड़ा यानी जुआ में सभी संपत्ति और द्रौपदी को भी हार गए और बहुत कष्ट भोगने लगे। एक दिन जब भगवान कृष्ण उनसे मिलने आए तो युधिष्ठिर ने अपने कष्टकारी जीवन को भगवान कृष्ण को बताया और अपने कष्ट निवारण का उपाय पूछा। तब भगवान कृष्ण ने उपाय के रूप में युधिष्ठिर को बताया कि युधिष्ठिर, तुम अनंत भगवान का अनंत चतुर्दशी व्रत करो। इस व्रत के प्रभाव से सारे कष्ट दूर हो जाएंगे और खोया हुआ राज्य भी मिल जाएगा। फिर युधिष्ठिर ने भगवान से इस व्रत के बारे में पूछा।
तो कृष्ण भगवान ने एक कथा सुनाई। इस कथा को अनंत चतुर्दशी व्रत कथा करने वाले भक्तों को सुनना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति यह व्रत नहीं करता है तो वह कथा सुनने से भी फल प्राप्त कर सकता है। प्राचीन काल में सुमंत नाम की एक तपस्वी ब्राह्मण था। ब्राह्मण के पत्नी का नाम दीक्षा था। उसकी एक कन्या थी जिसका नाम सुशीला था। सुशीला जब बड़ी हुई तो उसकी माता दीक्षा की मृत्यु हो गई। पत्नी के मरने के बाद सुमंत ब्राह्मण ने कर्कशा नामक स्त्री से दूसरा विवाह कर लिया। सौतेली माता कर्कशा सुशीला को पसंद नहीं करती थी और सुशीला को कष्ट देती थी। एक दिन कौंडेय ऋषि सुमंत ब्राह्मण के घर आए और सुमंत ब्राह्मण से उनकी पुत्री सुशीला का हाथ मांगा। कौंडेय ऋषि की बात सुनकर ब्राह्मण सुमंत बहुत प्रसन्न हुए और अपने पुत्री सुशीला का विवाह कौंडेय ऋषि से कर दिया। जब बेटी की विदाई करने लगे तो बेटी और दामाद को कुछ देने की बात आई। तब सौतेली माँ कर्कशा ने अपने दामाद को कुछ ईंटें और पत्थरों के टुकड़े कपड़े में बांध करके दे दिए। कौंडेय ऋषि यह सब देखकर बहुत नाराज हुए, लेकिन बिना कुछ कहे अपने पत्नी सुशीला को लेकर अपने आश्रम के तरफ चल दिए। बीच रास्ते में नदी के किनारे एक रुक करके संध्या पूजा करने लगे। सुशीला ने देखा कुछ स्त्रियां नदी के किनारे पूजा पाठ कर रही हैं। सुशीला के पूछने पर स्त्रियों ने बताया कि वह अनंत भगवान की पूजा कर रही हैं। तो सुशीला ने पूछा, इस व्रत का क्या विधि है? सभी स्त्रियों ने अनंत चतुर्दशी व्रत की विधि और महत्व बताया। अनंत चतुर्दशी महात्म सुशीला ने सुना और अनंत व्रत सुशीला ने किया और चौदह गांठों वाला डोरा हाथ में बांध करके ऋषि के पास आ गई। इस व्रत को करने वाले को चौदह गांठों वाला डोरा डोरा बांधना जरूरी होता है। कौंडेय ऋषि ने हाथ में बंधे हुए डोरे के बारे में पूछा तो सुशीला ने सारी कथा कौंडेय ऋषि को सुनाई, लेकिन कौंडेय ऋषि को विश्वास नहीं होने के कारण डोरा तोड़कर अग्नि में जला दिया। तो अनंत भगवान क्रोधित हो गए और धीरे धीरे कौन ऋषि कौंडेय परेशान रहने लगे। कौंडेय ऋषि की सारी संपत्ति नष्ट हो गई, सारा धन वैभव समाप्त हो गया। अंत में अपनी पत्नी सुशीला से परेशानी का कारण पूछा तो सुशीला ने अनंत भगवान का डोरा जलाने की बात याद दिलाई। इस पश्चाताप के लिए कौंडेय ऋषि वन में चले गए। वन में बहुत दिनों तक भटकते रहे। एक दिन परेशान होकर के गिर गए। तभी भगवान विष्णु का दर्शन हुआ और भगवान ने कहा, तुमने हमारे डोरे का अपमान किया था, इसीलिए तुम दुखी हो, तुम्हारा पश्चाताप हो गया है, मैं तुमसे प्रसन्न हूँ। तुम घर जाकर विधि पूर्वक अनंत चतुर्दशी का व्रत करो। लगातार चौदह वर्षों तक व्रत को करना, सब दुख कष्ट दूर हो जाएंगे। भगवान के कहे अनुसार चौदह वर्षों तक कौंडेय ऋषि ने व्रत किया तो कौंडेय ऋषि को सारी संपत्ति वैभव प्राप्त हुआ। इसी तरह युधिष्ठिर ने भी चौदह वर्षों तक अनंत चतुर्दशी का व्रत किया। इसी दिन से अनंत चतुर्दशी का व्रत का प्रचलन हुआ। बोलिए वृंदावन बिहारी लाल की जय। अनंत चतुर्दशी की पूजा की विधि अब आप सभी ध्यान से सुनें। अनंत चौदस के दिन स्नान से निवृत्त होकर के अपने घर के मंदिर में एक चौकी बिछाएं और उसके ऊपर कपड़ा बिछाएं और पूजा की सभी सामग्री इकट्ठा करके शेषनाग सहित भगवान विष्णु की प्रतिमा रखें। भगवान के चरणों में चौदह गांठ वाला धागा हल्दी से रंग करके पीले करके रखें और पूजा करें। और इस डोरे को पुरुष दाईं भुजा में बांधें, स्त्रियां बाईं भुजा में बांधें और भगवान विष्णु के मंत्र का जप करें। इस प्रकार पूजा करने से भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो कमेंट में ओम विष्णवे नमः जरूर लिखें। दोस्तों, यह हमारा बताया हुआ वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।